हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है सीख। काजल नाश्ता बनाना शुरू ही कर रही थी कि सासू माँ ने आकर बोला, काजल आज कुछ अच्छा सा नाश्ता बना देना, आज तुम्हारे दोनों देवर वापस हॉस्टल चले जाएंगे। ऐसा करो आज तुम सुबह फ्राइड इडली बना लो। काजल ने कहा, जी मम्मी जी, और काजल नाश्ते की तैयारी में जुट गई। इतने में सासू माँ यहाँ वहाँ डिब्बे खोलकर देखने लगी कि कल रात का क्या बचा हुआ है। जब टिफ़िन खोला तो उन्होंने देखा कि टिफ़िन में कल रात की पूड़ियाँ रखी हुई थी जो कि मंदिर के भंडारे से आई थी। उन्होंने काजल से कहा, अरे काजल देखो इसमें पंद्रह बीस पूड़ियाँ बची हुई हैं, तो एक काम करना, अपने लिए नाश्ता मत बनाना, नाश्ते में तुम और मैं यही पूड़ी खा लेंगे। काजल चुपचाप थी और धीमी आवाज़ में बोली, जी मम्मी जी। फिर कुछ देर बाद उसकी सासू माँ बोली, काजल तुम आज अपने लिए रोटियां भी मत सेकना, क्योंकि पूड़ी इतनी जल्दी ख़त्म तो हो नहीं पाएंगी, तो तुम आज सुबह के लंच में यही पूड़ी खा लेना। काजल ने थोड़ा रुककर कहा, मम्मी जी मैं तो सिर्फ दो ही पूड़ी खाती हूँ, फिर भी यह पूड़ियाँ तो बहुत सारी हैं। फिर काजल की सास ने कहा, तो ठीक है ना, तो तुम आज अपने लिए रोटी और दाल चावल कुछ भी मत बनाना। अगर तुम दाल चावल नहीं खाओगी तो तुमसे पूड़ी ज़्यादा खाई जाएंगी, वैसे भी यह मंदिर का प्रसाद है, इसे फेंक भी तो नहीं सकते, इसे तो खाकर ही ख़त्म करना पड़ेगा। तो काजल तुम सुबह अपने लिए खाना मत बनाना, तुम यही खा लेना, ठीक है। काजल ने थोड़ा दुखी होकर कहा, जी मम्मी जी। इतना कहकर काजल की सास बाहर चली गईं। कुछ देर बाद नाश्ता तैयार हो गया और सभी लोग एक एक करके नाश्ता करने लगे। इतने में काजल के ससुर जी ने कहा, काजल तुम भी नाश्ता कर लो। तब काजल की सास बोली, अभी आप लोग नाश्ता कर लीजिए, वह बाद में कर लेगी। तब काजल के ससुर ने कहा, तुम तो नाश्ता कर लो, तुम्हें तो ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ भी खानी होती हैं, दस बज रहा है, तुमने अभी तक नाश्ता नहीं किया, तुम जल्दी नाश्ता कर लो। तब सासू माँ ने काजल को आवाज़ देकर कहा, काजल मेरा भी नाश्ता ला दो। काजल ने दो पूड़ियाँ माइक्रोवेव में गर्म करके सासू माँ को दे दी और साथ में थोड़ी इडली रख दी। सासू माँ बोली कि मैं तो सिर्फ एक ही पूड़ी खाऊंगी, मुझे ना पूड़ी से बहुत गैस बनती है, प्रसाद है इसलिए मैं खा लेती हूँ, वरना नहीं खाती। काजल एक पूड़ी तुम ले जाओ, इसे तुम ही खा लेना। काजल पूड़ी वापस ले गई। कुछ देर बाद मम्मी जी की आवाज़ आई, काजल थोड़ा सा इडली और लाना। काजल थोड़ी देर बाद इडली लेकर बाहर आई और सभी को दोबारा इडली परोसने लगी। सभी लोग काजल की तारीफ़ करते नहीं थक रहे थे कि बहुत ही अच्छी इडली बनी है। काजल मुस्कुराती हुई सबका बिना कुछ बोले ही आभार व्यक्त कर रही थी। उसने जैसे ही अपनी सासू माँ की तरफ देखा तो उन्होंने थोड़ा बुरा सा मुंह बनाकर कहा, ठीक है, लेकिन इसमें मिर्च बहुत ज़्यादा हो गई है। खैर अब कुछ ना कुछ तो खाना ही पड़ेगा, मुझे दवाई भी तो लेनी है। ससुर जी काजल की तरफ देखकर बोले, बेटा इडली बहुत अच्छी बनी है, जाओ तुम भी खा लो। काजल अपने ससुर जी से क्या बोलती कि आज उसे तो पहले ही हिदायत मिल चुकी है कि उसे आज अपने लिए खाना नहीं बनाना है, आज उसे सिर्फ बासा खाना ही खाना है।
उसे अपने मायके की बातें याद आने लगी। उसे याद आया कि सुबह की बची हुई सब्जी उसने शाम को कभी भी नहीं खाई, पर यहाँ सब कुछ उल्टा था। यहाँ जितना कुछ भी बासा बचता था सब काजल के हिस्से में आता था। काजल ने टिफिन खोला और उसमें प्रसाद की पूड़ियाँ निकालकर अचार की राई लेकर खाने बैठ गई। वो खाना खाने बैठी ही थी कि पीछे से सासू माँ की आवाज़ आई, काजल थोड़ा जल्दी करना, तुम्हारे देवरों को जल्दी निकलना है। काजल ने अपनी प्लेट को वहीं ढककर रख दिया और हाथ धोकर काम में लग गई। उसने सोचा जल्दी जल्दी पूरा भोजन बनाकर भैया लोगों का टिफिन भी पैक कर दूं, उन्हें शाम को रास्ते में भी खाने को लगेगा। काजल भोजन बनाने में जुट गई। दिन का एक बज रहा था। रविवार का दिन था। सभी लोग एक साथ बैठकर खाना खाए थे। आज उसने दोनों देवरों को वापस जो जाना था। काजल ने अपनी सास को भी थाली लगाकर दे दी। काजल की सास ने अपनी थाली देकर कहा, काजल सुनो, यह पूड़ियाँ वापस ले जाओ। मैंने सुबह नाश्ते में पूड़ियाँ खाई जिससे मुझे बहुत गैस बनने लगी है। मेरे लिए तुम गर्म रोटियाँ ला दो। काजल जी मम्मी जी कहकर अंदर रसोई में रोटियाँ लेने चली गई। सभी लोग प्रेम पूर्वक भोजन कर रहे थे। तभी सासू माँ ने जोर से चिल्ला चिल्ला कर कहा, कितनी बेकार सब्जी बनी है, बिल्कुल भी खाई नहीं जा रही है। सुनो काजल, थोड़ा सा दही मेरे लिए ला दो, मैं उसी के साथ खाना खा लूँगी। यह सब्जी तो एकदम फेंकने लायक बनी है। इतने में छोटा देवर बोला, माँ सब्जी तो बहुत अच्छी बनी है, आपको तो कुछ भी पसंद नहीं आता। काजल अंदर से सब सुन रही थी। तभी काजल को कल रात की बात याद आ गई। वह सभी के लिए दही जमा रही थी तब सासू माँ स्पेशल हिदायत देकर गई थी कि दही सिर्फ घर के आदमियों के लिए ही जमेगा, औरतों को दही वही खाने की ज़रूरत नहीं है, इतनी महंगाई बढ़ गई है। थोड़ा हिसाब से काम चलाना पड़ेगा, तो दही सिर्फ घर के आदमियों के लिए ही जमाना है। यह सुनकर काजल समझ गई कि यह हिदायत सिर्फ उसके लिए है कि उसे घर में दही खाना अलाउ नहीं था। वह जानती थी कि पिछले कई सालों से वो सुनती आ रही थी कि दही, सलाद, पापड़ यह सब घर के आदमियों के लिए ही होते हैं। आदमी ही घर से बाहर जाकर दिमाग वाला काम करते हैं, तो यह सब हेल्दी चीज़ें सिर्फ आदमियों के लिए ही ज़रूरी होती हैं, औरतों के लिए नहीं। औरतों को तो घर में सिर्फ आराम करना होता है, उन्हें तो चार रोटियां ही तो बनानी पड़ती हैं, इसके अलावा उनको और क्या काम होता है। इन्हें इन सब की ज़रूरत नहीं। घर की औरतों को रूखा सूखा खाकर काम चलाना चाहिए, तभी गृहस्थी बनती है। यह सीख उसकी सास उसे पिछले कई सालों से देती आ रही हैं। काजल ने थोड़ा सा ही दही जमाया था, फिर मम्मी जी की आवाज़ देने पर वह दही लेकर बाहर आई। उसे डर था कि यदि बीच में किसी ने उसे और दही मांग लिया तो वह क्या करेगी, क्योंकि उसने दही सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए जमाया था। वह भगवान से प्रार्थना करने लगी कि हे भगवान, अब किसी को दही की ज़रूरत ना पड़े, नहीं तो मैं क्या बोलूँगी कि आज दही खत्म हो गया और फिर मुझे मम्मी जी की बातें सुनने को मिलेंगी कि इसके हाथों में बरकत ही नहीं है, इसके हाथ से तो सब कुछ खत्म हो जाता है। हमारे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ, हमारी रसोई में सब कुछ पर्याप्त रहता था।
जब से यह आई है तब से चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। काजल यह सोचकर बहुत घबराने लगी थी। जब सभी का भोजन हो गया तब काजल ने मन ही मन ईश्वर का धन्यवाद किया कि प्रभु आज तो आपने मुझे मम्मी जी के तानों से बचा लिया, मुझसे आज किसी ने एक्स्ट्रा दही नहीं मांगा। काजल थालियाँ उठाकर धोने के लिए ले जा रही थी, तभी सासू माँ की नज़र काजल की बेटे की थाली पर पड़ी। उन्होंने देखा कि उसकी प्लेट में दही थोड़ा बहुत बच गया है। तो उन्होंने काजल से कहा कि काजल, आरव की थाली में थोड़ा सा दही बच गया है, उसे फेंकना नहीं, पाप लगता है, उसे तुम खा लेना। और राजीव की थाली में भी थोड़ी बहुत सब्जी बच गई है, वह भी तुम खा लेना। इतना कहकर काजल की सास बाहर चली गईं। कुछ देर बाद दोनों देवर तारीफ करते हुए बोले, भाभी आपके हाथों में तो जादू है जादू, आप बहुत ही अच्छा भोजन बनाती हैं। भाभी आपने मेरे लिए आटे के लड्डू रख दिए हैं। काजल बोली, हाँ भैया। देवर फिर बोला, भाभी और मेरी पापड़ी और शक्कर पारे। काजल मुस्कुराकर बोली, हाँ भैया मुझे सब याद है, मैंने आपके लिए पापड़ी, शक्कर पारे और साथ में थोड़ा बहुत गुजिया भी बनाकर रख दी हैं। मैं जानती हूँ आपको यह सब बहुत पसंद है। इतने में राजीव खुश होकर बोला, अरे वाह, गुजिया भी बनी है। काजल तुमने मुझे नहीं खिलाई गुजिया। काजल मुस्कुराते हुए बोली, जी अभी लाई। काजल एक प्लेट में गुजिया सजाकर बाहर ले आई। ससुर जी, राजीव और उनके दोनों भाइयों ने गुजिया खाई। ससुर जी ने प्लेट सासू माँ की तरफ आगे बढ़ाते हुए कहा, लो तुम भी गुजिया खाओ, गुजिया बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। काजल के ससुर जी ने काजल की तरफ देखते हुए कहा, काजल तुम्हें मीठा बहुत पसंद है ना? तुम्हारे पिताजी ने मुझे बताया था, शायद इसलिए तुम इतना अच्छा मीठा बनाती हो और सबका दिल खुश कर देती हो। अच्छा अच्छा खिलाकर दिल जीतना तो कोई तुमसे सीखे। सच गुजिया बहुत ही अच्छी बनी है। इतने में काजल की सासू माँ ने कहा, मुझे नहीं खाना गुजिया, हम मीठा खाने के लिए ऐसे मरे नहीं जा रहे हैं। काजल समझ गई थी कि यह बात उसकी सासू माँ उसी के लिए कह रही थी। कुछ समय बाद देवरों के जाने का समय हो गया। राजीव बोला, पापा आप परेशान मत होइए, मैं इन दिनों को स्टेशन तक छोड़कर आता हूँ। राजीव ने अपने भाइयों से पूछा, तुमने सामान चेक कर लिया, सब कुछ रख लिया, कुछ छूटा तो नहीं? हाँ सब रख लिया भैया। तो चलो गाड़ी बाहर खड़ी है, मैं तुम्हें रेलवे स्टेशन तक छोड़कर आता हूँ। माताजी और पिताजी दोनों बहुत दुखी हो रहे थे, कह रहे थे कि आज हमारा घर फिर सूना हो गया, दोनों बच्चे आ जाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। राजीव दोनों देवरों को स्टेशन तक छोड़ने चले गए। मम्मी जी और पापा जी अंदर आ गए। काजल ने घड़ी की तरफ देखा तो चार बज रहे थे। वह रसोई समेट कर खाने बैठी और अपनी सुबह की ढकी हुई नाश्ते की प्लेट को ले आई। उसमें थोड़ी बहुत जो सब्जी बची थी वह भी रखी और खाने बैठ गई। मन तो हुआ कि थोड़ा बहुत दाल चावल खा ले, सुबह से कुछ नहीं खाया था, पर फिर सासू माँ के डर के कारण कुकर को हाथ भी लगाने की हिम्मत नहीं हुई। उसे लगा यदि सासू माँ ने देख लिया कि मैंने पूड़ियाँ कम खाए और चावल ले लिया तो फिर उसकी शामत आ जाएगी। वह मन महसूस कर सुबह के नाश्ते की प्लेट में ही खाना खाने बैठी थी कि तभी पीछे से सास की आवाज़ आई।
काजल कल की दाल भी बची है, उसे भी खा लेना। काजल उसे फ्रिज से निकालकर माइक्रोवेव में गर्म करने लगी। इतने में उसके बड़े बेटे ने आकर उसे अपनी दही की कटोरी दी और बोला, माया दही आप खा लेना, मैंने इसमें से सिर्फ एक चम्मच खाया था। काजल ने मुस्कुराकर कहा, हाँ बेटा, आप रख दीजिए, मैं खा लूँगी। उसने तीन पूड़ियाँ खाई, उसका पेट तो नहीं भरा पर मन भर गया तो वह खाना खाकर उठ गई। सुबह से लेकर शाम तक काम करते करते वह थक गई थी। और ऊपर से उसे मन का खाना भी नसीब नहीं हुआ था। उसका बड़ा बेटा सब कुछ बहुत गौर से देख रहा था। थोड़ी देर बाद उससे रहा नहीं गया तो वापस आकर बोला, माँ तुम सबको इतना अच्छा अच्छा खाना बनाकर खिलाती हो, मैं तुम्हें हर रोज़ देखता हूँ, तुम अपनी थाली में कुछ ना कुछ बासा रख लेती हो, तुम नया बना हुआ भोजन क्यों नहीं रखती हो? काजल ने उसके सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, बेटा यह अन्न देवता हैं, इन्हें फेंक भी तो नहीं सकती। उसके बड़े बेटे ने बोला, तो क्या अन्न देवता सिर्फ आपके लिए हैं, बाकी घर के किसी सदस्य के लिए नहीं? माँ मैंने आज जानबूझकर दही नहीं खाया था। मैं जानता हूँ आपको दही बहुत पसंद है, पर दादी आपको हमेशा दही खाने से रोक देती हैं, पर जब भी मेरी थाली में या पापा की थाली में कुछ बचता है तो वह आपको खाने को कहती हैं। मैंने कल रात को दादी की बातें सुन ली थी, इसलिए आज मैंने दही नहीं खाया। मैं जानता हूँ दादी हमेशा आपको बासा खाना खाने के लिए कहती हैं। मैं अब छोटा नहीं रहा माँ कि तुम मुझे अपनी बातों से बुद्धू बना सको। मैं सब समझता हूँ। बेटे की बातें सुन काजल की आंखों में आंसू भर आए। उसने अपने बेटे को जोर से सीने से चिपका लिया, जैसे मानो कई सालों का भरा गुबार था वह आंसू में बहाकर निकाल रही थी। काजल का बेटा अपनी माँ के आंसू पोंछते हुए बोला, माँ तुम चिंता मत करो, मैं हूँ ना, रखूँगा तुम्हारा ध्यान। मैं बात करूँगा घर में सबसे कि मेरी माँ के लिए घर में इतना भेदभाव क्यों किया जाता है। काजल ने कहा, नहीं नहीं बेटा, तुम किसी से कुछ मत कहना, नहीं तो सबको लगेगा कि मैंने तुमसे कुछ कहा है या बोला है, सब मुझको ही बुरा समझेंगे। तुम्हें मेरी कसम आरव, तुम किसी से कुछ मत कहना। तुम जाओ अपने कमरे में, मैं आती हूँ और सोना को भी साथ लेकर जाना, मैं दस मिनट में आती हूँ। काजल ने आरव के चेहरे को चूमा और जाने को कहा। इतने में पीछे से सासू माँ आई, जो इतनी देर से माँ बेटे की बातें सुन रही थी। उन्होंने आकर काजल से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने लगी, बहू मुझे माफ़ कर दो, आज मेरे पोते ने मेरी आंखें खोल दी, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, आगे से ऐसा कभी नहीं करूँगी। काजल ने भी बड़ा दिल करके अपनी सास को माफ़ कर दिया और अपनी सासू माँ के प्यार से गले लग गई। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।